हाड यो फ्रेंड्स मेरे साथ में एक बहुत प्यारा सा बच्चा है आप देखिए इसको यह जनाब जर्मन शेफ़र्ड हैं पांच महीने इनकी उमर है तक्रिवन साड़े छे साथ किलो इसका भार है मैं बात रिपीट कर रहा हूँ यह जर्मन शेफ़र्ड है कि छे साड़े छे किलो नाक्षियों में इसका भार है और जो साइज आप देख रहे हैं जो कंडिशन वह आप देख रहे हैं ऐसा यह पहला डॉग नहीं है दुनिया का बहुत सारे पैट ओनर हैं जो डॉग ले आते हैं लेकिन उनको यह पता नहीं होता कि उसको रखना कैसे ह उसे क्या खाने को देना क्या पीने को देना जो यह यह तरीका है ना डॉग को रखने का यह गलत है टॉर्चर है मैं बादल बंडारी हूं और मैं पिछले 26 साल से डॉग्स ब्रीड कर रहा हूं और मैं बहेवरिस ठूं प्राउड़ी जब इस तरह का डॉग देखता हूं वैक्सिनेशन नहीं हुई मैं बात रिपीट कर रहा हूं यह बच्चा पांच महीने का है इसको आज तक एंटी रेपीज नहीं लगी पपी डीपी नहीं लगा कोई 9-1 को 11-1 कुछ नहीं हुआ और जिंदगी में एक बार सिरफ डिवर्मिंग हुई है और उसका भी जो ही गई या नहीं दो रोटी दहीं के साथ में इसको तीन टाइम मिलती है दो रोटी दहीं के साथ में तीन टाइम मिलती है अब सोचिए डॉग को जिन्दा रखने के लिए तो इतनी डाइट बहुत है लेकिन अगर उसकी ग्रोथ चाहिए तो हम ऐसे नहीं रख सकते उसको य जो उनर है यहीं उन् tam मुझे बोला करने यह बीड बताओ कॉन सी एफ वो मुझे कोष्चं कर रहे थे यह बीड कॉन सी इसाघन कर से तो को सम्वेंच χोण के लिया था वहो कहते हमने जनğ में शेफ़ड सो खिलिया था मैं कोई बात नहीं है और लिट अब हम बात करेंगे इसको खाने को क्या दे रहे हैं वो अपनी तरफ से तो वो बचारे सही दे रहे थे लेकिन जितनी उनको नॉलेज थी मोरज वो जिसके पास भी गए जिस भी डॉक्टर के पास गए है जिस भी जिसके पास भी गए इसकी सहत को इ revised करने के लिए पूछने के लिए तो वह उन्होंनें गाइड ही निगा नहीं स्काइट है इसलिए वो रीजन था उन्हें खुद भी तो पता हो कि से क्या देना है कि और अगर आपका डॉक भी इस कंडिशन में है या इसके आसपास की कंडिशन में है तो आप यह समझे कि आपको एक प्रॉपर डाइट शेडियूल की जरूरत है अपने बच्चे के लिए जिससे वो ग्रोग करें आप यकीन किजिए इसकी ट्रांस्फर्मेशन हो सकती है बिल् 27 डेज पर 10.5 kg और यह देड़ सो महीन देड़ सो दिन का है पांच महीने का देड़ सो दिन का कम से कम उससे डबल है बॉड़ी वेट सिरफ साड़ेचे साथ किलो है आप सोचिए यह क्या ग्रोग कर रहा होगा और इसमें जान क्या होगी वह बोलते हैं सरी कोई बाहर वाला तो भॉंकता नहीं है घर की रखवाली नहीं करता है अरे पहले सबसे पहले उसनि थोड़ी से हम जान डाले उसको इस लाइक तो बनाए अगर आपको लगता कि आपके डौग की णिशन उसकी घृथ प्राउप पर नहीं हो री आपको पता नहीं है क्या देना क्हान नहीं द मैंने चार्जिज लिए रीजन अगर मैं फ्री आफ कॉस्स की कोई वैल्यू नहीं है 99% वैल्यू नहीं होती यह से फॉलो भी करेंगे इंप्रूमेंट भी आएगी मैंने रिक्वेस्ट करूगा एक मीने बाद लाके मुझे दिखाएं इसी बच्चे की ट्रांस्फर्मेशन का वीडियो बनाऊंगा अगर यह नहीं लेकि आएंगे तो मैंने कॉल करके इनका नंबर लिया मैंने मैं कॉल करके इनके घर जाओंगा स साथ में इस बच्चे का फिर से देखेंगे कि यह नहीं अगर इसे फॉलो किया तो कितनी अच्छी ग्रोथा यह यह बच्चा एक महीने में थर्टीन से फॉर्टीन केजी तक चले जाएगा मतलब अभी से डबल जाएगा बॉडी वेट में अगर यह प्रॉपर फीड सप्ल अब उसे फॉलो करेंगे और मैं साहिन से रिक्वेस्ट करूंगा उकी साहिन इसकी जो लाइफ है उसको बेतर करो ताकि यह अच्छा बढ़िया सा ग्रो करें और अपनी जो जिंदगी है उसको खूब बढ़िया वाला इन्जॉय करें जानी नहीं है बच्चे में आई होप यह जो वीडियो बनाया है यह आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्ली से लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या हो तो सब्सक्राइब करना मत भूला और यह ब्रुनो नाम है ब्रुजो तो ब्रुजो के लिए बहुत सारी ब्लेसिंग्स देना यह ब्रुजो हो यह ब्लेस्ट बब्लेस्ट बाइ